हे गाइस, स्वागत है आप लोग का एक और नई वीडियो में। आज है मेरे पास आप लोगों के लिए ये ये है Nakumatt और ये है clay pot. सबसे पहले Nakumatt को बाहर निकालते हैं। ये देखिए कितना सारा Nakumatt है। ये देखिए, ये है Nakumatt. तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि इन दोनों में से सबसे ज़्यादा टेस्टी कौन सा होता है और डेंजरस कौन सा होता है, और इन दोनों को खाकर क्या प्रॉब्लम होती है, किसी को खाकर कोई फ़ायदा होता है या नहीं, सब कुछ आपको इस वीडियो में पता लग जाएगा। तो इस वीडियो को पूरी लास्ट तक देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। और सबसे पहले नीचे इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख दो। सबसे पहले मैं आपको Nakumatt दिखा लेता हूँ। ये देखिए, इस टाइप का ये Nakumatt होता है जो कि मैंने खुद ही बनाया है घर पे। तो इस टाइप का ये Nakumatt होता है जो कि आपको ईजीली आपको ऑनलाइन मिल जाता है, लेकिन बहुत ही हार्डली आपको शॉप पे मिलता है। और ऐसे ही ये आपको बहुत ही रेयर मिलता है, बहुत ही कम मिलता है। इसकी mitti बहुत ही रेयर होती है, कुछ कुछ जगहों पे इसकी mitti होती है और कुछ कुछ जगहों पर ही ये मिलता है, वहाँ से इसको खोद कर निकाला जा सकता है। लेकिन वहीं पर बात की जाए clay pot की, तो clay pot हर जगह आपको मिलेंगे, हर घर में ये clay pot होते हैं। अगर clay pot आपके घर में नहीं है तो आपके घर के आसपास लाल mitti तो ज़रूर होती होगी जिससे clay pot बनता है। और सिर्फ लाल mitti नहीं होती है, और भी बहुत सारी mitti होती है जिससे ये clay pot बनते हैं। तो clay pot बनाना बहुत ही ईजी है, आप लोग भी घर पर, अपने घर पर इस clay pot को बना सकते हो। तो सबसे ज़्यादा जो इजीली अवेलेबल होता है वो है clay pot, और सबसे ज़्यादा जो खाया जाता है वो भी clay pot ही है। सबसे ज़्यादा जो टेस्टी माना जाता है वो Nakumatt माना जाता है। बहुत सारी वीडियोस से आप लोग देख सकते हो, या फिर बहुत सारे कमेंट्स मैंने जो पढ़े हैं वो Nakumatt के लिए ज़्यादा टेस्टी बोलते हैं। तो Nakumatt सबसे ज़्यादा टेस्टी होता है। वहीं पर clay pot भी टेस्टी होता है, लेकिन इसकी सबसे पहले खुशबू बहुत अच्छी होती है। अगर आप clay pot के अंदर पानी रखोगे और फिर इसकी जो खुशबू आती है वो बहुत ही ज़्यादा अर्दी होती है, बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। वहीं पर Nakumatt की खुशबू भी अच्छी होती है, लेकिन उतनी अच्छी नहीं होती जितनी clay pot की होती है। और बहुत ज़्यादा ये आपको अपनी ओर खींचता है। जब इसकी खुशबू आप लोग के पास आती है तो आप लोग इसकी तरफ खींचे चले जाते हो, मीन्स आप लोगों का बहुत ज़्यादा मन करने लग जाता है इनको खाने का, और बहुत ज़्यादा आपको क्रेविंग्स होने लग जाती है। वहीं पर अगर आप हर दिन इनको खाते जाते हो, अगर आप हर दिन एक clay pot खाते हो तो आपकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाली है। सबसे ज़्यादा जो आपकी बुरी हालत होने वाली है वो आपके दांतों की होने वाली है। एक चैनल का नाम था, मैं नाम भूल गया हूँ, लेकिन वो हर दिन clay pot खाती थी, बहुत सारा clay pot खाती थी, जिसकी वजह से उसके आगे के जो दांत थे, वो जो लड़की थी उसके आगे के जो दांत थे बिल्कुल घिस गए थे, और उसकी दांत में इतना तेज़ दर्द होने लगता था कि वो खाना भी नहीं खा पाती थी। जी हाँ, इतनी बुरी उसकी हालत हो गई थी। और उसके बाद उसने अपना वो चैनल बंद कर दिया और ये सारी वीडियोस बनाना बंद कर दी, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा clay pots खाती थी, बड़े बड़े clay pots खाती थी और इनको खाने की वीडियोस अपलोड किया करती थी। एक बार तो उसने बहुत ही बड़ी मटकी या फिर हांडी वो खाई और जिसकी, जिसके बाद उसकी जो हालत हुई, अगले दो दिन उसकी बहुत ही बुरी हालत हुई। उसकी जो मुंह है उसमें बहुत तेज़ दर्द होने लग गया, खाना खाया नहीं जा रहा था, पेट फुल हो गया था, पेट में दर्द होने लग गई थी और ऐसी बहुत सारी उनको प्रॉब्लम्स हुई। वहीं पर बात की जाए Nakumatt की, तो Nakumatt अगर आप इतना छोटा सा खाते हो तो ये एसिडिटी में बहुत अच्छा वर्क करता है, क्योंकि मैंने गूगल में भी पढ़ा था कि ये एसिडिटी के लिए बहुत अच्छा होता है। वहीं पर अगर आप बहुत ज़्यादा खाते हो तो ये ऑब्वियस सी बात है, क्ले है तो अंदर जमता रहेगा जमता रहेगा और अंदर बहुत सारी प्रॉब्लम्स करता है, डाइजेशन ख़राब करने से लेकर बहुत सारी प्रॉब्लम्स ये करता है, जैसे कि इन्फेक्शन हो गया, बहुत ही सीरियस वाले इन्फेक्शन इससे होते हैं, फूड पॉइजनिंग इससे होती है जो कि बहुत ही ख़तरनाक होती है। वहीं पर बात की जाए बाकी चीज़ों की, जैसे कि हेयर फॉल हो गया, स्किन ख़राब होना, स्टोन हो गया, वो सब कुछ इससे होते हैं। और इससे भी दोनों से सेम चीज़ें होती है, जो जो प्रॉब्लम्स होती है वो दोनों से सेम ही होती है। वहीं पर बात की जाए इनको डेली खाने की, तो दोनों डेली खाने पर बहुत ज़्यादा ख़राब करते हैं आपकी हालत और आपके इंटरनल ऑर्गन बहुत ज़्यादा डैमेज इससे हो जाते हैं। और देखा जाए तो जो Nakumatt है वो उतना इजी इजीली अवेलेबल नहीं होता है जितना clay pot होता है। Clay pot आपको हर घर में मिलता है और दोनों को खाने का रीज़न सिर्फ और सिर्फ एक है, वो है पीका डिजीज़ या फिर आयरन या कैल्शियम की कमी होना। जब आपके शरीर में आयरन की कमी होती है तब आपका ऑटोमेटिकली इन इस तरह की चीज़ें खाने का मन करता है जो हमारे खाने के लिए नहीं होती, जैसे कि mitti, पत्थर और बहुत सारी चीज़ें, जैसे कि कच्चे चावल होगी, slate pencil होगी, ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको खाने का मन करता है, ऑटोमेटिकली मन करता है। ऐसा तभी होता है जब आपको आयरन की कमी होती है या फिर कैल्शियम की कमी होती है या फिर आपको पीका डिजीज़ होती है। पीका डिजीज़ वही डिजीज़ है जिसमें आपको इस तरह की चीज़ें खाने का मन करता है जो हमारे खाने के लिए नहीं होती और हमारे लिए हार्मफुल भी होती है। तो ये सब उन्हीं लोगों के साथ होता है और उन्हीं लोगों का इनको खाने का मन करता है। लेकिन ऑब्वियस सी बात है, ये mitti है तो इनको नहीं खाना चाहिए, बहुत ज़्यादा डेंजरस और रिस्की आपके लिए साबित हो सकता है। जो जो लोग ये वीडियो देख रहे हैं, मुझे पता है कि आप लोग इनको ज़रूर से खाते हो, तो इनको कभी भी ना खाना चाहिए और मेरे ख्याल से इनको टेस्ट भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक बार इसको टेस्ट कर लेते हो तो ये इतने ज़्यादा आपको अच्छे लगने लग जाता है कि फिर इसको खाने की आपको आदत लग जाती है और आदत लगने के बाद ही आपकी हालत ख़राब होती है। अगर आप लोग अपनी हालत ख़राब नहीं करना चाहते तो इसको आज से ही खाना छोड़ दो। तो ये थी एक छोटी सी वीडियो, छोटी सी इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है वीडियो जरूर से लाइक करके रख दो। नीचे चैनल को अभी सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करके रख दो। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करके रख दो। मैं आपके लिए आगे भी ऐसी और भी बहुत सारी वीडियोज़ इस चैनल पर लाता रहूँगा, तो इस चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करके रख दो। और नीचे आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो कि क्या आप लोग भी इन दोनों को खाते हो। अगर आप लोग इन दोनों को खाते हो तो इन दोनों में से ज़्यादा टेस्टी कौन सी लगती है, ज़्यादा डेंजरस आप लोगों के हिसाब से कौन सी होती है, तो आप लोग ज़रूर से कमेंट करके बता सकते हो। और आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर दो वीडियोज़ आ रही होगी, आप किसी एक वीडियो पर क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो।